नवश्कार मित्रों स्वागत आपका हमारे चैनल जेवी डिवोश्मन में पिछले एपिसोड में हमने देखा कि किस परकार करण पहुंच गए हैं इंद्रपरस्त और पांचों पांड़ाव जो हैं वो आक्रोश में निकल गए हमनी माता को छोडाने या किसी तरह के से हस्तिन के साथ युदिस्ट्रे ने हों को बताया है कि मैं तुमको नहीं रोक सकता हूं अगर तुम लोग वहां जाना चाहते हो तो चाह सकते हो मैं हमला ने कर सकता या पर मैं आदेश नहीं दे सकता ही लेकिन एक शर्त रख दी है युदिस्ट्रे में कि पहला हमला अगर आपने कि वार अगर तुम लोगों ने किया तो मैं नगर खात्याग, मैं राज जी करता है, कर दो फिल्हाल, चलते हैं हम एपिसोड 129 पार्ट बन के लिए शाफ्त हो गया हम दो हुँँँए हादेवा, यह पार्ट यह पार्ट पहले इसने हर्सिनापूर का त्याग कर दिया था इसलिए आपकी प्रजाजन है इसे सुरक्षित यहां पहुंचाने आया हुँए अबनी सुरक्षा का क्या प्रबंद किया इंग्राज अबने यहाँ भूल दए हमारी माता को बंदी बनाया है भाई जो मिले उसी पर आपको उसकर दे बहले तारी प्रजा को बंदी बनाया है प्रजाजन बंदी नहीं कुमार सहदेव केवल विवस्था बनाये रखने के लिए कुछ समय के लिए उन पर यह बंधन डाला गया है इवराज दुर्योधन अवश्य ही अपने प्रशीक प्रजाजन के सुख दुख का विचार करेंगे और कुमार नकुर्थ राज माता कुंती हसिनापुर में बंदी नहीं राज परिवार की सदस्य है उन्होंने स्वेम यहां ना आने का निर्ने लिया है असत्य अपनान्गर पूजन में वागर नहीं आएगी विवाद मत करो नकुर्ण पात्र की छवी को अधिकार नहीं होता कि वह किस देशा में बैठे उसका पूरा जीवन के वल पात्र और प्रकाश पर ने पर होता है उनका पूरा जीवन दुर्योधन के आशिक होता अंगराज क्या जाना कि सत्त क्या है और असत्त क्या है वो तो केवल भ्राता दुर्योधन के शब्दों को रटते है मैंने अंग के राज्य का त्याक कर दिया अब एक समाने प्रजाजन मुझे तुमसे युद्ध करने में कोई मर्यादा नहीं और न तुम्हे होगी दनुष उठाओ दनुष उठाओ दनुष भाई जिस एमोशन के साथ है आप पहुंचे है वो भी सोचना नी बात है ना एक संदेश लेके आए हैं एक प्रजाजन लेके आए सातन में अधुर्योधन का सारा जो गुस्सा है वो इनके पोड़ दिया अभी वो समय नहीं आया है किन्तु अभी आप इंदर प्रस्त के अतिती है और पांडव अतिती पर शस्त्र नहीं उठाएंगे मुझे आपके रक्षन के आवश्रकता नहीं है वासुदेव मेरा रक्षन मैं स्वैम कर सकता हूं स्वैम भगवान सूर नहीं सूर नहीं मैं यहां पांडवों का अतिती बनने नहीं आया उनकी माता का संदेश उन तक पहुंचाने आया उन्होंने यह संदेश भीजा है कि नगर पूजन के तुरंत बाद स्वतंत्र हो जा जब तक इंद प्रस्त पर स्वतंत्र पता का नहीं फैरेगी वो इस नगर में प्रवेश नहीं करें कि शंदेश आप लेकर आया महारतिकर्ण अपने प्रीय मित्र को नहीं बताया मैं वराज दुर्योधन का मित्र हूँ गुप्तचर नहीं जब तक आप लोगोंने यह संदेश नहीं सुना था तब तक आप लोगों का स्वतंत्र होना एक शंका थी और शंकाएं बताने का खार एक उप्तचर का हुता है गिन्तु अब यह एक जानकारी है जो मैं अपने मित्र को वश्चे दो यहां से रिटर्न होने बाद पहली जानकरी वाँ अगर आप तक यह ना पहुँचा होता और यदि युद्ध हुआ तो मैं जरूर रहूंगा तो अपने मित्र के रक्षण के लिए तब से पहले मैं खड़ा रहूँ दीव ये तो नहीं कर रहा है ये नहीं सोदर नहीं रहा है अद्भूत महारती कर्ण आप ते यही अपेक्षा थी तरमे रहे क्कशस क्वशव ये कहनो आपका हूँ वाद अपहा ये बडाक मही फोपोल के है तरमे चेए कामेो Cॉश्च क महीं झाभरतर्शव येधी हस्तितततततत रहत्तba तरमे चार्थे चा कामे चामे पुश्च 스तततरततीत improvements इसकन्या को इसके पिता तक पहुँचा देना अब यहां से मिलने के बार ति कैसे मिलेंगे क्योंकि अस्तिनापुर कोई जाएगा नहीं यहां इंदर प्रस्त में आएगे नहीं तो कैसे ही जाएगा मतलब उसत्ता है इतना ही साथ लिखो इतने अनविग्य बेना बनी है आप ठीक है प्रेम की बात हो अर्वासिदेश्री कृष्ण इस दो आप प्रेश्री कृष्ण उसको अप्राइड आप यह तो हो इसे शममाव सकता है आज आँ पर आज़ को रिच बे पूर्ण आँए पूरा जाँ पूर्ण और रहा दूसरा नहीं मिलेगा वाह, इस बीच वाहिए यह लुग क्या बात रहा जो यह बना जाँ के आए भाई, वियूझ चें आए दो थे। भगवान चाभ्स करतें नहिंते हैं तो मार्ग दगए मुढूंदा ढूंदा हैं जब कर भी घर्णी है जिए यहां थे लिए अटे मूशन कंदे जा रहें तो लेकिन प्रूत नहीं आगे है जा रहे हैं गिरने का ताथ पर है मेरा फ्रेम से है भाई अंगराजकन कोई एक प्रेम की एक सपोर्ट की अवशक्ता को है धीमन फ्रेम की ही तो तलाश रही है हम अंगराजकन एक तो अंगराजकन चल में बहुत तेज रहे हैं विचारी से छेज़े सच्त्री आओ सैट इप्यतला हाजाएगा इस अपेशितले सें नहीं पो जएगा सरसो कंचेप कहीं महारती करण को यह नहां लगे कि अस्विकार तो नहीं कर दिया तो नहीं कर दिया अभी तो कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ तो बात होगी जिए बात ही तो आशक समय रुक सा गया है हुँ आप कभी खाली हाथ लौधाते में महारती कर्ण एक कान मुझे भी मिलेगा कि अवस्ट कि तो मेरे पास अब तुम्हें दान में देने के लिए कुछ शेश नहीं व्रिशाली राज जी और कोश दोनों का त्याग कर चुका हूं मैं अंतिम जो कुछ मुद्राय शेश थी वो नदी थट पर फेकती है उम्हा ही विल झादी जादी में आपके पास रागो तूम्हें है पुछ कि एशो नदी मिलेगा रादी निदे करो तो कि आपका साथ डान मिलेगाए कि एशो में तक एशो सबकुस तो बड़ा अच्छा है लेकिन जो महारती करने जो बाद बाद पर अपना धनुष अरजुन के सामने टनकार ले लेते हैं कि आज ओ, मैदान में, हो जाए फैसला, कॉन सर्फिस्ट, हो जाए फैसला, कॉन सर्फिस्ट, ये देखने में बड़ा सो चिकर लगता है, शा भी लेकिया है, उसके बाद आप जितना भी दितराश्ट या दुरियोधन से जितना भी आपका आवेश्टा उस सब आपने मुझ पे निकाल लिया, खिर, अगर बात करें महारती करन की, केवल उनके व्यवहार और व्यक्तित की, तो देखा जाए तो एक ऐसा व्यक्तित, ज उसने राजी का त्याग भी कर दिया, तो कहीं न कहीं परिस्थितियां कुछ ऐसी बन रही हैं कि हो सकता है महारती करन धर्म के मार्क पे चलें, लेकिन जैसा कि हम एक चीज़ तो पता ही है कि महाभारत के युद्ध में, करन और अरजुन आमने सामने ठकराते हैं, क्योंकि अरजुन दुरियोधन को ऐसे भी वचल दिया है कि मैंने मित्ता का त्याग नहीं दिया है, और अरजुन दुरियोधन के सामने शस्तु थाएंगे, तो उनको सामने करन ही मिलेंगे, देखने में बड़ा मज़ा आने वाले हैं, आगे के एपिसोड फिलाल तो यह जिलनव स् जिसके प्लीज जाके अपना प्यार थोड़ा सा दिखाईए, आशा करते हैं आप हमें वहाँ भी पसंद करेंगे, फिलाल के लिए रहा दे रहते हैं